हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल naukari wala में। तो आज की जो वैकेंसी आ रखी है वो आ रखी यहाँ पे steel authority of India limited के द्वारा बम्पर भर्ती का ये एक ऑफिशियली नोटिफिकेशन आपको देखने को मिलेगा, जो कि जारी किया गया है बिल्कुल फ्रेशर कैंडिडेट के लिए। तो यहाँ पे किसी टाइप का कोई एक्सपीरियंस यहाँ पे नहीं मांगा, तो आप में से किसी भी बच्चे को टेंशन नहीं लेनी। और ये आपका एक परमानेंट जॉब की कैटेगरी में आता है, कंपनी कभी भी आपको नहीं निकालेगी और आपका सैलरी बहुत ही बढ़िया आपको देखने को मिलेगा। स्टार्टिंग सैलरी जो आपका रहेगा यहाँ पे तेरह लाख रुपए पर एनुअल आपका सीटीसी देखने को मिलेगा। साथ ही साथ यहाँ पे ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, मेल फीमेल दोनों टाइप के कैंडिडेट यहाँ पे एलिजिबल हैं। लगभग सारी ब्रांच आपको देखने को मिलेगी, चाहे आपकी ब्रांच सिविल हो, मैकेनिकल हो, इलेक्ट्रिकल हो, इलेक्ट्रॉनिक्स हो, मेटलर्जी हो, केमिकल हो, कंप्यूटर साइंस हो, इंस्ट्रूमेंटेशन हो, और भी बहुत सारी ब्रांच आपको देखने को मिल जाती है। तो कैसे आपको अप्लाई करना है, सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा, जॉब लोकेशन कौन सा देखने को मिलेगा और आपको अप्लाई करने का पूरा तरीका मैं वीडियो में बताऊंगा। तो वीडियो को अंत तक पूरा देखिएगा, लेकिन उससे पहले अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर देना, हमारा मोटिवेशन बना रहता है जब आप वीडियो को लाइक करते हो। मात्र 900 प्लस लाइक का हमने टारगेट रखा है और अपने दोस्तों के अंदर वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। कमेंट बॉक्स में एजुकेशन क्वालिफिकेशन को कमेंट करके ज़रूर से बता देना, इससे आपको ही फ़ायदा मिलेगा, क्योंकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूंगा नेक्स्ट वो आपको वही अपडेट प्रोवाइड करवा दूंगा जो आपने मुझको बता रखा है। अब बताना क्या है कि आपकी ब्रांच कौन सी है, आपका ट्रेड कौन सा है, पास आउट ईयर कौन सा है, फ्रेशर हो कि एक्सपीरियंस होल्डर हो, और कौन सी लोकेशन के अंदर अभी आप जॉब सर्च कर रहे हैं। और अगर आप उनसे बात करना चाहते हैं तो मैंने आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट बॉक्स में एक लिंक प्रोवाइड करवा रखा है कनेक्ट विथ मी का, आपको उस पर क्लिक करना है, आपके सामने डायरेक्टली कुछ ऐसा टैब ओपन हो जाएगा। एंड आप जो भी प्लेटफॉर्म यूज़ करते हैं, LinkedIn, Instagram, Telegram, Facebook, WhatsApp, उस आइकन पे आपको सिंपली कर देना है क्लिक और आप हमसे कनेक्ट हो सकते हैं, बात कर सकते हैं। एंड यहाँ पे मैंने आपको टॉप पे दे रखा है सेलेक्टेड स्टूडेंट की लिस्ट को, तो ये उन स्टूडेंट की लिस्ट है जो कि आज टॉप एमएनसी कंपनी में काम करते हैं हमारे चैनल के थ्रू। तो इसी बात पे यार चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर लीजिएगा, ताकि जब भी मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूंगा आपके पास सबसे पहले नोटिफिकेशन आएगा और आप उसको डायरेक्टली अप्लाई कर पाओगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने डायरेक्टली ऑफिशियली नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर लिया है, जैसा कि आप अभी स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। साथ ही साथ मैं आपको ये भी बताता चलूँगा कि आपको यहाँ पे एग्जैक्टली अप्लाई कैसे करना है, वो भी हम डिस्कस करेंगे। देखिए ये जो वैकेंसी है आपके steel authority of India limited के द्वारा वैकेंसी आपको देखने को मिलेगी। एक पब्लिक सेक्टर यूनिट आपको देखने को मिल जाता है एंड यहाँ पे बिल्कुल फ्रेशर कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, किसी भी टाइप का कोई भी एक्सपीरियंस यहाँ पे इन्होंने नहीं मांगा। अगर आप फ्रेशर हैं बिल्कुल आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। और ये आपका एक परमानेंट जॉब की कैटेगरी में आता है। अब परमानेंट मतलब कि आप परमानेंट बेस पे काम करेंगे और आपका सैलरी यहाँ पे बहुत ही बढ़िया आपको देखने को मिलेगा। स्टार्टिंग सैलरी के बारे में अगर हम बात करें तो लगभग यहाँ पे 15 लाख रुपए एनुअल सीटीसी आपको देखने को मिल जाता है। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी लगभग 250 के करीब यहाँ पे वैकेंसी निकाली गई है। एग्जैक्टली जो वैकेंसी रहेगी 249 पदों पर यहाँ पे आपको वैकेंसी देखने को मिलेगी। लगभग सारी ब्रांच यहाँ पे एलिजिबल है, जैसे कि chemical, civil, computer science, electrical, electronics, instrumentation, mechanical और मेटलर्जी जैसी ब्रांच आपको देखने को मिल जाती है। तो ये सारी ब्रांच आपको देखने को मिल जाती है। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी आपकी 249 के करीब आपको देखने को मिलेगी। अब इस नोटिफिकेशन का लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवा दूंगा, वहां पे क्लिक करके आप डाउनलोड कर लेना। बाकी आगे अप्लाई का प्रोसेस भी हम पूरा डिटेल में जानने वाले हैं। अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे कि आपका पोजीशन कौन सा रहेगा। तो यहाँ पे मैनेजमेंट ट्रेनी का पोजीशन आपको देखने को मिलेगा। इसके अंदर आपका इवन ग्रेड पे के अकॉर्डिंग आपको सैलरी मिलता है। और इसके अंदर यहाँ पे अगर आपने बी बी टेक कर रखा है केमिकल डिसिप्लिन में, या फिर आपने यहाँ पे सिविल डिसिप्लिन में, कंप्यूटर साइंस में, या फिर आपने यहाँ पे इलेक्ट्रिकल में, इलेक्ट्रॉनिक्स डिसिप्लिन में अगर आपने बी बी टेक किया है, इंस्ट्रूमेंटेशन में अगर आपने बी बी टेक किया है, या फिर मैकेनिकल में अगर आपने बी बी टेक किया है, या फिर मेटलर्जी ब्रांच में अगर आपने बी बी टेक कर रखा है, तो आप बिल्कुल इसको अप्लाई कर सकते हैं। इसके अंदर आपका टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी जो रहेगी वो आपकी 249 रहेगी। केमिकल वालों के लिए यहाँ पे 10 वैकेंसी निकाली है, इलेक्ट्रॉनिक्स वालों के लिए 5 वैकेंसी है, सिविल वालों के लिए 21 वैकेंसी है, उसके अलावा इंस्ट्रूमेंटेशन वालों के लिए 11 वैकेंसी है, कंप्यूटर साइंस वालों के लिए 9 वैकेंसी है, मैकेनिकल वालों के लिए 69 वैकेंसी है, इलेक्ट्रिकल वालों के लिए 61 वैकेंसी है, और मेटलर्जी अगर आपकी ब्रांच है तो आपको 63 वैकेंसी आपको देखने को मिलेगी। अगर आप इन सभी वैकेंसी को ऐड करेंगे तो आपका 249 के करीब ये वैकेंसी रहेगी। इसके अंदर बी बी टेक वाले एलिजिबल है, बी बी टेक होना ज़रूरी है, डिप्लोमा यहाँ पर अप्लाई नहीं कर सकते। उसके अलावा जो आपका सिलेक्शन प्रोसेस रहता है वो गेट 2024 के स्कोर कार्ड के बेस पे आपका सिलेक्शन देखने को मिलेगा। जैसे आप अप्लाई करोगे तो वहाँ पे गेट 2024 का स्कोर कार्ड मांगा जाएगा, और जैसे ही अगर आप शॉर्टलिस्टेड होते हो यहाँ पे तो आपका जीडी होगा, मतलब कि ग्रुप डिस्कशन होगा, एंड यहाँ पे आपका पीआई होगा, पर्सनल इंटरव्यू आपका होगा। लेकिन जो आपका रहेगा वो आपका लगभग 70% आपका यहाँ पे गेट स्कोर कार्ड का यहाँ पे मार्क्स ऐड होगा। बाकी जो 30% यहाँ पे रहा उसमें आपका 15% यहाँ पे पंद्रह से बीस परसेंट आपका जीडी होगा और दस परसेंट आपका इंटरव्यू होगा। इंटरव्यू आपको यहाँ पे जाके देना पड़ेगा। बाकी यहाँ पे पूरा और डिटेल जानने के लिए आप इनके ऑफिशियली वेबसाइट पे चेकआउट कर सकते हैं। इसका लिंक मैंने आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दी है। अब मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पे कि आपको ये नोटिफिकेशन जो अभी हमने ये डिस्कस की है, ये कैसे आपको डाउनलोड करना है और यहाँ पे आपको अप्लाई कैसे करना है, उस प्रोसेस के बारे में जान लेते हैं। तो जो लिंक मैंने आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवा रखा है, सिंपली क्या करना है, उस पर क्लिक करना है। क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ ऐसा ऑफिशियली वेबसाइट ओपन हो जाएगा जो कि आप अभी स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। चलिए बात कर लेते हैं कि यहाँ पे आपको अप्लाई कैसे करना है उस प्रोसेस के बारे में। तो मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इनकी ऑफिशियली वेबसाइट का लिंक प्रोवाइड करवा चुका हूँ। सिंपली आपको वहाँ पे क्लिक कर देना है, आपके सामने steel authority of India limited की ऑफिशियली वेबसाइट ओपन हो जाएगी। देखिए, आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन डाउनलोड करने का तरीका बता देता हूँ। आप यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको दिखेगा यहाँ पे मैनेजमेंट ट्रेनी रिक्रूटमेंट। तो ये आपकी वैकेंसी निकाली है और अभी हमने आगे पहले नोटिफिकेशन को डिस्कस भी कर रखा है। लगभग 245 पोस्ट पे वैकेंसी निकाली है। तो आप यहाँ पे क्लिक करके अपने मोबाइल में, लैपटॉप में, पीसी में, टैबलेट में इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका तरीका आपको मालूम चल गया है। अप्लाई करने के लिए क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे ऊपर एक बटन मिल रहा है लॉगिन का, इस पर क्लिक करके आप अपने अकाउंट को क्रिएट कर सकते हैं और सिंपली यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। जैसे हम यहाँ पे क्लिक करते हैं तो आपके सामने एक न्यू टैब ओपन हो जाता है और यहाँ पे बोला गया है रिक्रूटमेंट यहाँ पे आपका रहेगा अलग अलग टाइप का। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको रजिस्टर करना पड़ेगा। तो रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपको अकाउंट क्रिएट करना पड़ेगा। उसके बाद आपकी ईमेल आईडी पे लॉगिन आईडी पासवर्ड मिलेंगे, उसको यहाँ पे लॉगिन करना पड़ेगा। देन फिर फाइनली आपको अपने सारे डिटेल को फिल करके यहाँ पे अप्लाई करना पड़ेगा। और अगर आप चाहते हैं कि मैं मैनेजमेंट ट्रेनिंग का अप्लाई वीडियो बनाऊं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर से बता दीजिएगा, मैं आप लोगों के लिए अलग से वीडियो बना दूंगा। तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा उन लोगों तक जिनको जॉब की नीड है। एंड कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन कौन सा है, कौन सी आप जॉब सर्च कर रहे हैं और किस लोकेशन में आप जॉब सर्च कर रहे हैं। ऑल द वेरी बेस्ट, जय हिंद।